कैसर जया लिए हूं जो भी आपके घर में केसर फ्लेवर का और इधर मैं किस्मिस थोड़ा सा दूद में भिगो के रख भी थी बस ऐसे ही दो मिनट अभी हुआ है ऐसे डाले हुए मैं अभी इसे मिक्सी के जार में डाल करके पीस लेती हूँ अगर पके हुए केले घर में होना उसका बनाईए तो उससे मीठा पन जादा आता है और इसमें मैं बेकिंग सोडा के यूज नहीं कर रही हूँ और इसमें मैं दूद दो चमस दूद डालके इसे मिक्स कर लेती हूँ इस तरह से हमारा यह देखिए इसका वैटर त्यार हो गया है इसके बहुत पतले मतलब पतला नहीं करना है इस तरह से इसे गाढ़ाई रखना है इसमें थोड़ा मैं तूटी फूटी थोड़ा सा डाल देती हूँ यह बच्चों के लिए यह बहुत ही हल्दी है इस तरह से यह कप मोल्ड है हमारा कपकेक का सिलीकॉन का इसमें मैं कर रही हूँ इस तरह से मैं भढ़ देती हूँ इस तरह से मैंने सारे भढ़ ली अभी इसकी उपर थोड़ा सा ठोटी फूटी डाल देती हूँ यह केक मैं माइक्रोवेब में बनाने जा रही हूं आप चाहें तो इसे जैसे कडाही में भी बेक होता है उस तरह से भी कर सकते हैं इस तरह से देखिए मैं माइक्रोवेब का जो प्लेट होता ना काच के उस पे मैं रखी हूं अभी मैं इसे एक मिनट के लिए रख करके स्टा इसमें कोई सुगर भी एड नहीं है ना तेल ना बटर इसमें कुछ भी मैं एक्ट्रा नहीं डाली हूं तो इसले बच्चों के लिए यह बहुत ही हेल्दी है और इसी बहाने बच्चे और केला दोनों साथ में खा लेंगे और इस तरह से अगर मोल्ड ना हो तो आप यह कप हो कॉपी कप उसमें भी आप कर सकते हैं यह इस तरह से जो आता है कॉफी कप कॉफी कप उसमें भी आप बना सकती है दो मिनिट में बन जाएगा अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और फैमली फ्रेंड को सेर करें थैंक यू